जी दोस्तों, Examrace2 में आपका स्वागत है और आज हम आपके लिए कोई नया टॉपिक नहीं लाए हैं। आज तो हम लोग सेलिब्रेट करेंगे नए वर्ष की 2022 की, ठीक है। और आप लोग भी सेलिब्रेट करेंगे 2022 का, तो हम लोग मिल के सेलिब्रेट करेंगे 2022 का, ठीक है। और 2021 जैसा कि बीता है, बहुत अच्छा नहीं बीता है, इसमें ढेर सारे कोरोना काल्स हम लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत दिए हैं और वैकेंसियाँ भी ज़्यादा क्लियर नहीं हुई हैं ना, और वैकेंसी भी अच्छे नहीं आए थे। तो 2021 तो बहुत अच्छा नहीं रहा, लेकिन 2022 के लिए हम लोगों का एसएससी का कैलेंडर आ ही गया है और एसएससी और सीडीएस का भी आ गया है, तो हम लोग एसएससी की तैयारी कर सकते हैं बहुत ही अच्छे से 2022 में। और कैलेंडर जैसा कि जारी कर दिया गया है तो हम लोगों को डेट भी पता हो गया है, तो हम लोग क्या करेंगे, बहुत अच्छे से तैयारी करेंगे 2022 का, ठीक है। इसीलिए हम लोग क्या कर रहे हैं, 2022 का सेलिब्रेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो 2022 में हम लोग बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करते हुए उनका स्वागत करिए 2022 का, और हम लोग उसमें यह प्रण लेंगे कि 2022 में हम लोगों को सेलेक्ट हो जाना है किसी भी गवर्नमेंट सर्विस में, ठीक है। 2021 को विदा करना है। आज 31 दिसंबर है तो हम लोग 2021 को विदा कर रहे हैं। और आप लोगों से अनुरोध है कि आप लोग बहुत ज़्यादा धुआंधार सेलिब्रेशन ना करिए, क्योंकि इसमें कोरोना काल भाई उसके नए नए वैरायटियाँ आ रही हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकता है। बहुत ज़्यादा लिमिटेड मेंबर्स हों सेलिब्रेशन के, थोड़े ही व्यक्ति हों, या कह सकते हैं आप अपने घर के मेंबर्स के साथ आप सेलिब्रेशन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो हम लोग सेलिब्रेशन करेंगे बहुत ही अच्छे से, 2021 को विदा करेंगे 31 दिसंबर को, और हम लोग 2022 में 2022 का welcome करेंगे। और यही हमको आपको कहना था। और हम लोग बहुत अच्छे से तैयारी करेंगे। और मेरा यह अनुरोध रहेगा कि आप लोग इससे प्रण लीजिए ताकि फिर हमसे अगले वर्ष के लिए ना मिले। ना मिलने का मतलब ये है सिलेक्ट हो जाएं, फिर आपको सुनने का ना मिले, ठीक है। चलिए इसी के साथ मैं आप लोगों को ढेर सारा बधाइयाँ देता हूँ 2022 में, और मैं चाहता हूँ आप लोग सभी लोग सिलेक्ट हो जाएं और आप अपने जीवन में खुश रहें, ठीक है। बस इसी के साथ मैं आपको 2022 का ढेर सारा शुभकामनाएं देता हूँ। Happy new year.